हेलो एवरीवन, आज हम देखेंगे आधार कार्ड को ड्राइविंग लाइसेंस के साथ ऐसे करें लिंक। वैसे तो आधार कार्ड से ड्राइविंग लाइसेंस को लिंक कराना अनिवार्य नहीं हुआ है, लेकिन भारत सरकार जल्द इसे अनिवार्य कर सकती है। सरकार का मानना है कि इससे दुर्घटना के दौरान भागे गए आरोपियों को पकड़ना आसान होगा, साथ ही नकली लाइसेंस बनाने वालों को भी रोका जा सकेगा। अब ऐसे में सवाल यह उठता है कि आधार को पैन कार्ड से कैसे लिंक करें। आइए जानते हैं पूरा प्रोसेस। सबसे पहले अपने मोबाइल के ब्राउज़र या लैपटॉप में Sarathi dot Parivahan dot G O V dot पर जाएं। अब आपका ड्राइविंग लाइसेंस जिस राज्य का है उस राज्य को सिलेक्ट करें। अब आपके सामने एक नई विंडो खुलेगी, उनमें आपको दाहिनी ओर दिख रहे मेनू बार में अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक करना है और फिर services on driving licence, renewal, duplicate, AEDL, others के विकल्प पर क्लिक करना है। अब आपके सामने एक नई विंडो खुलेगी जिसमें आपसे फिर से आपका राज्य पूछा जाएगा। अब अपने लाइसेंस वाले राज्य को सेलेक्ट करें। इसके बाद कंटिन्यू के बटन पर क्लिक करें और अपने आधार कार्ड से संबंधित जानकारी दें, फिर प्रोसीड कर क्लिक करें। अब आपके सामने आपके ड्राइविंग लाइसेंस की पूरी जानकारी होगी। उसी में नीचे की ओर मोबाइल नंबर और आधार कार्ड का विकल्प आपको मिलेगा। इसके बाद आधार नंबर डालें और मोबाइल पर आए ओटीपी को डालकर आप अपने ड्राइविंग लाइसेंस को अपडेट कर सकते हैं। हालांकि हालांकि सरकार ने आधार कार्ड को ड्राइविंग लाइसेंस से लिंक करना अनिवार्य नहीं किया है, लेकिन यदि सरकार ने अनिवार्य तो कर दिया तो आप इस तरीके से अपने ड्राइविंग लाइसेंस को आधार कार्ड से लिंक कर सकेंगे। तो यही था हमारी आज की वीडियो में। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड शेयर कीजिए। Thank you.